तो बेटा लास्ट पार्ट में हमने क्या किया था? हमने इसका बी वाला क्वेश्चन सॉल्व किया था। तो चलें अब हम देखते हैं कि इसका सी क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। अब अगर सी वाला देखें तो इसमें हमारे पास थाउजेंड कितने? वन। तो हमने थाउजेंड में क्या लिखा? वन। फिर इसमें हम काउंट करते हैं हंड्रेड्स हमारे पास कितने? हंड्रेड्स कितने? वन टू थ्री फोर। तो हमने लिख दिया हंड्रेड्स में फोर। इसके बाद हमारे पास टेंस कितने? One two three four five. Five tens हैं हमारे पास। तो अब हम क्या करेंगे? टेंस में क्या लिख देंगे? फाइव। इसके बाद हमें इसमें वंस भी दिए हुए, तो अब हम वंस काउंट करेंगे कितने? One two three four five six seven. तो इसमें हमारे पास कितने वंस हैं? सेवन। अब हमने इधर लिख लिया। अब हमें क्या करना है? अबेकस में ड्रॉ करना है। थाउजेंड कितने हमारे पास? वन। तो हमने थाउजेंड के कॉलम में एक बीट ड्रॉ किया। हंड्रेड कितने हमारे पास? फोर। तो हमने हंड्रेड के कॉलम में फोर बीट्स ड्रॉ किए इस तरह से। फिर हमारे पास टेंस कितने? फाइव। तो हमने टेंस के कॉलम में फाइव बीट्स ड्रॉ किए। One two three four five. Ones कितने दिए हुए इसमें इन्होंने हमें? सेवन। तो हम अब क्या करेंगे? वंस के कॉलम में सेवन बीट्स ड्रॉ करेंगे। One two three four five six seven. तो अब हमने इसका सी पार्ट सॉल्व किया। अब डी और ई आप लोग जल्दी से फटाफट अभी सॉल्व करें, ठीक है ना? ये आप लोग का क्लास वर्क है, ठीक है बेटा? तो मैंने आप लोग को आज होमवर्क क्या दिया है? मैंने आप लोगों को फिफ्टीन हंड्रेड एंड वन से लेके टू थाउजेंड तक काउंटिंग होमवर्क दिए। तो बेटा ये मैं आपकी कल चेक करूँगी। आज मैं अपना लेक्चर यहीं तक रखती हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आपसे मुलाकात होगी। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।